पौरानिक कथाओं के अनुसार भगवान शिव स्वयंभू थे। इनमें से प्रत्येक नाम शिव के एक अलग गोण या पहलू को दर्शाता है। शिव की पूजा करने के लिए सबसे पहले एक साफ सुत्री जगह पर शिवलिंग की स्थापना करे। फिर शिवलिंग पर जल, दूद, शेहद, खी, दही, फूल, धूप, दीप और नयवेद्य आधी अरपित करे। शिव मंत्रों का जाब करते हुए शिवलिंग की पूजा करे। पूजा के अंत में शिवलिंग को जल से स्नान करा कर उसे साफ कपडे से पोच डेल। शिव की पूजा करने से भक्तों को कई लाब प्राप्त होते हैं, जिनमें शामिल है। शिव की पूजा करने से भक्तों को दूसरों की मदद करने और समाज में सकारात्मक परिवर्तन लाने के लिए प्रेरित किया जाता है। अब दुसरा हम भौतिक लाब को सुनते हैं। शिव की पूजा से भक्तों को भौतिक लाब भी प्राप्त होते हैं। शिव को धन, सम्रिध्धी और सुख का देवता माना जाता है। उनकी पूजा करने से भक्तों को इन क्षेत्रों में सफलता प्राप्त करने में मदद मिलती है। शिव की पूजा एक शक्तिशाली अनुष्ठान है जो भक्तों को कई लाभ प्रदान कर सकता है।